फ्रेश मिल्क का जो पीएच है वो सिक्स है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है एसिड बेस एंड सॉल्ट का, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। इसमें आप सीख जाएँगे कि पीएच भी किस तरीके से होता है, क्या होता है पीएच। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दिया है कि जो ताज़ा मिल्क है उसका पीएच जो है छः है, और जैसे ही वो दही में कन्वर्ट होता है Curd में, तो उसका पीएच कम हो जाएगा या ज़्यादा हो जाएगा, वो हमें यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। सबसे पहले आप समझ लीजिए कि जो पीएच होता है वो सात अगर है तो वो न्यूट्रल होता है। मतलब कि अगर कोई सॉल्यूशन है या कुछ सब्सटेंस है, जैसे कि दूध है या दही है या कोई भी चीज़ है, अगर, अगर मान लीजिए कोई सॉल्यूशन है, सब्सटेंस है, उसका पीएच सात है तो वो न्यूट्रल है। अगर पीएच की वैल्यू सात से ज़्यादा है, जैसे आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तो वो सॉल्यूशन या वो सब्सटेंस जो है वो बेसिक हो जाता है। और अगर पीएच की वैल्यू सात से कम है तो वो एसिडिक हो जाती है। अब देखिए आपको याद रखने के लिए पीएच सात से बड़ा है, बी से बड़ा और बी से बेसिक, तो बेसिक उसके अंदर टेंडेंसी आ जाएगी, और सात से छोटा होगा तो एसिडिक टेंडेंसी हो जाएगी। यहाँ पर क्वेश्चन में दिया हुआ है जो मिल्क है उसका पीएच छः है, यानी कि सात से कम है, लेकिन अब जो दूध है वो जब दही में कन्वर्ट होता है तो वो और ज़्यादा खट्टा हो जाता है, मीन्स और ज़्यादा वो एसिडिक हो जाता है, क्योंकि Curd के अंदर लैक्टिक एसिड होता है। तो अगर मिल्क का पीएच छः है और वो एसिड में कन्वर्ट होगा तो वो मान लीजिए कि वो छः से और कम हो जाएगा, तो लैक्टिक एसिड होने की वजह से दही का पीएच छः से भी कम हो जाएगा। यहाँ पर हम पढ़ लेते हैं, milk turn sour as it changes into curd. Copy pen लिखा लीजिए और साथ साथ लिख लीजिए, नोट्स बना लीजिए। Curd कंटेन्स लैक्टिक एसिड, ये भी एक क्वेश्चन आता है बहुत अच्छा, आपको ध्यान रखना है कि Curd के अंदर कौन सा एसिड होता है, तो याद रख लीजिए lactic acid. So pH of curd will be less than six due to the presence of lactic acid. एक बार क्वेश्चन को हम फिर से पढ़ेंगे। Fresh milk has a pH of six, will its pH increase और decrease when it changes into curd, explain why. यहाँ पर कहा गया है कि मिल्क की जो पीएच है वो छः है, अब वो जब वो दही में कन्वर्ट होगा तो पीएच कम होगी, हो जाएगी या ज़्यादा हो जाएगी। यहाँ पर अगर पीएच सात से बड़ा है तो वो सब्सटेंस बेसिक होगा, सात है तो न्यूट्रल होगा, सात से कम है तो एसिडिक होगा। Milk turns sour as it changes into curd, curd contains lactic acid, so pH of curd will be less than six due to the presence of lactic acid. कोई भी वीडियो इस तरीके से बनाया जाएगा कि आप बस वीडियो देखिए और आपको समझ में आ जाएगा। अगर आपने चैप्टर नहीं भी पढ़ा है तब भी आपको कोई भी क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। और भी सारे वीडियोस देखिएगा, इसी तरीके से सारे वीडियोस बनाए गए हैं इजीली एक्सप्लेन करते हुए। तो चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो।